नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Top Worldwide Cricket की एक और नई वीडियो में। भारत और इंग्लैंड के बीच चार टेस्ट मैचों की सीरीज का पहला मैच पाँच फरवरी से चेन्नई में खेला जाना है। भारतीय Cricket कंट्रोल बोर्ड बीसीसीआई ने पहले दो टेस्ट मैचों के लिए भारतीय टीम का ऐलान पहले ही कर दिया है। ऑस्ट्रेलिया में प्रमुख खिलाड़ियों की चोट के चलते टीम इंडिया की ओर से मोहम्मद सिराज, शुभमन गिल, टी नटराजन, नवदीप सैनी, वॉशिंगटन सुंदर जैसे खिलाड़ियों ने टेस्ट Cricket में डेब्यू किया था। इंग्लैंड के खिलाफ अब प्रमुख खिलाड़ी चोट से उबर चुके हैं। ऐसे में टीम इंडिया Plying XI चर्चा में बना हुआ है। पूर्व क्रिकेटर और मौजूदा स्टार हिंदी कमेंटेटर Akash chopra ने पहले टेस्ट के लिए टीम इंडिया की Plying XI चुनी है। इस लिस्ट में मोहम्मद सिराज को जगह नहीं मिली है। उन्होंने ऑस्ट्रेलिया में जबरदस्त गेंदबाजी से सबको प्रभावित किया था। इसके अलावा Akash chopra ने मयंक अग्रवाल, के एल राहुल और रिद्धिमान शाह को भी अपनी Plying XI लिस्ट से बाहर रखा है। Akash chopra ने चेन्नई के विकेट के इतिहास को देखते हुए टीम में तीन स्पिनर और दो तेज गेंदबाजों को Plying XI में जगह दी है, जबकि विकेट कीपर बल्लेबाज के तौर पर ऋषभ पंत को चुना है। Top ऑर्डर में मयंक अग्रवाल के लिए उन्होंने कोई जगह नहीं रखी है। पारी के आगाज का जिम्मा गिल और रोहित शर्मा को ही दिया गया है। अब आइए दोस्तों, एक साथ Akash chopra द्वारा चुने गए पहले टेस्ट की Plying XI देख लेते हैं, जो कुछ इस प्रकार है। रोहित शर्मा, शुभमन गिल, चेतेश्वर पुजारा, विराट कोहली, अजिंक्य रहाणे, ऋषभ पंत, वॉशिंगटन सुंदर, रवि अश्विन, कुलदीप यादव, ईशांत शर्मा और जसप्रीत बुमराह। दोस्तों, यह वह Plying XI है जो Akash chopra द्वारा चुनी गई है। आपको Akash chopra की Plying XI कैसी लगी, आप हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा। साथ ही दोस्तों, सीरीज का पहला मैच पाँच फरवरी से चेन्नई में होगा, जबकि दूसरा टेस्ट तेरह फरवरी से चेन्नई में। इसके अलावा तीसरा चौबीस फरवरी से अहमदाबाद में, जबकि आखिरी टेस्ट चार मार्च को अहमदाबाद में ही खेला जाना है। बता दें, सीरीज का तीसरा test match day night test होगा। इसके अलावा इंग्लैंड ने हाल ही में श्रीलंका को उसी की धरती पर टेस्ट सीरीज में दो जीरो से हराया है और वहीं भारत ऑस्ट्रेलिया को ऑस्ट्रेलिया में दो एक से हराकर इस सीरीज में खेलने उतरेगा। दोनों टीमों का मनोबल काफी ऊंचा होगा। ऐसे में दोस्तों, देखना दिलचस्प होगा कि इस टेस्ट सीरीज को कौन सी टीम जीती है, भारत या फिर इंग्लैंड। वैसे दोस्तों, आपको क्या लगता है इस टेस्ट सीरीज को कौन सी टीम जीतेगी, भारत या फिर इंग्लैंड? आप इसका जवाब हमें नीचे कमेंट करके कमेंट सेक्शन में जरूर दीजिएगा। ज्यादा जानकारी और Cricket की अन्य तमाम खबरों के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर आपको हमारा यह वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें। धन्यवाद।